So hello everyone guys, Har Har Mahadev, Radhe Radhe. कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे अगर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। सो गाइस, आज मैं आपके लिए रीडिंग लेकर आ गई हूँ। आपकी शादी किससे होने वाली है? ओके, आपकी who will you marry, आपकी marriage किस पार्टनर से होने वाली है। सो, यहाँ पे है गाइस मेल्चिसेदेक फर्स्ट पाइल के लिए। एंड अगर आपकी राशि है, सॉरी अगर आपका नेम का इनिशियल है ए से लेके एम के बीच में तो आपके लिए है फर्स्ट पाइल। और अगर आप लोगों ने लॉर्ड शिवा कार्ड को पिक करना है तो आपके लिए सेकंड पाइल। और अगर आपके नाम का इनिशियल है एन से लेके जेड के बीच में तो आपके लिए भी सेकंड पाइल है। So second pile and first pile दोनों के पास ही दो दो ऑप्शंस हैं, ठीक है। मतलब आप अपने इजीली नेम के इनिशियल से भी चूज कर सकते हो पाइल को या फिर अपने कार्ड को। Okay so guys, reading start करने से पहले अगर आप न्यू हो चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लो चैनल को, ओके बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर दो सो that आपको आने वाले सभी नोटिफिकेशंस मिलते रहें। सो, अगर आपको पर्सनल रीडिंग्स लेनी है गाइस तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग ऊपर अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो। ओके सो स्टार्ट कर लेते हैं आपकी रीडिंग को फर्स्ट पाइल से, जिन्होंने भी मेल्चिसेदेक कार्ड को पिक किया है। First pile, who will you marry, किससे होगी आपकी शादी गाइस। सो यहाँ पे सबसे पहले मेल्चिसेदेक की एनर्जीज, ओके, और या फिर आपकी ना अगर नेम का इनिशियल है ए से लेके एम के बीच में तो आपके लिए थी first pile. So first pile अगर आपने इस कार्ड को पिक किया था तो यहाँ पे जो मुझे एनर्जीज दिख रही हैं गाइस, ये जो भी पर्सन होने वाले हैं आपके, ये बहुत नॉलेजेबल होने वाले हैं। ओके, जिस भी पर्सन से आपकी शादी होने वाली बहुत नॉलेजेबल, बहुत एक्सपीरियंस्ड होने वाले हैं चीज़ों में। एंड यहाँ पे आपके लिए मैसेज भी ये है, you have learn from experience, more inner studies now required to further progress. So guys, अगर आपको और इनर स्टडी, आपको मतलब थोड़ी और इनर स्टडी करनी पड़ेगी अगर आपको फर्दर प्रोग्रेस चाहिए अपनी लाइफ में। ओके, एंड ऑल्सो यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि आपके पर्सन ने हायर लर्निंग भी की हुई है चीज़ों की, या फिर उनको तह में जाना पसंद है हर एक चीज़ के, मतलब होता है ना रिसर्च फील्ड में हो सकते हैं ये, या फिर जैसे आई बी, सी I D है ना, सो ये एनर्जीज हैं, इसमें हो सकते हैं सी बी आई, सो ये ऐसी एनर्जीज में हो सकते हैं, ठीक है, पुलिस में हो सकते हैं जहाँ खोज छानबीन करनी पड़ती है, ठीक है। सो ये दिख रहा है, या फिर उन्होंने पीएचडी करी होगी, या फिर जो यूपीएससी वगैरह के एग्ज़ाम्स जैसे ऐसे एग्ज़ाम्स हैं जहाँ आपकी नॉलेज की ज़रूरत होती है, यहाँ पे हो सकते हैं आपके पार्टनर। ओके, सो गाइस ये थी आपकी एनर्जीज जो इम्पोर्टेंट एनर्जीज थी। एंड गाइस अब हम देख लेते हैं एक स्पेशल एनर्जी जो आपके पार्टनर के अंदर हो सकती है कि यस हो, ठीक है। यहाँ से देख लेते हैं जोडियक प्लैनेट हाउस क्या आपके लिए इम्पोर्टेंट रहने वाला है। ओके ओके ऐसा क्या एक चीज़ देखते हैं। ओके सो क्या ऐसी चीज़ है, कोई एक कार्ड आएगा जो भी आपके लिए वो एनर्जीज इंपॉर्टेंट हो सकती हैं। आप who is your future spouse first pile. So यहाँ पे कैप्रिकॉन ही आया है गाइस। ओ my God, मैं आपको सच में बताऊं, जब मैंने ऐसे कार्ड शफल किया सबसे पहले कैप्रिकॉन था नीचे, ठीक है। एंड यहाँ पे जब मैंने शफल किया एकदम से यही उल्टा था, तो ऑफ कोर्स आफ्टर शफलिंग के बाद भी इतना ज़्यादा तो कैप्रिकॉन ही आना चाहता था, तो कैप्रिकॉन ही इम्पॉर्टेंट हो सकता है आपके लिए। सो ये पर्सन जो आपके Future spouse होने वाले हैं कैप्रिकॉन राशि के भी हो सकते हैं, मकर राशि। अगर आपको मकर राशि के बारे में पता है गाइज, ये बहुत ज़्यादा एम्बिशियस होते हैं चीज़ों के लिए, बहुत ज़्यादा मतलब होता है ना पैशनेट एनर्जीज में रहना, काम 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 काम, हर टाइम काम करते रहना, ठीक है। अगर आप किसी कैप्रिकॉन को जानते हो, वैसे मेरा भी राइजिंग कैप्रिकॉन ही है, ठीक है। सो यस, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बहुत काम, थक भी जाती हो ना, फिर भी काम तो करना ही पड़ता है ना। सो, यहाँ पे आपको बोला ये ये पर्सन बहुत मटेरियलिस्टिक भी हो सकते हैं, ठीक है। आ, मेरी तरह ही जैसे अपने लिए खर्च करना, क्रिस्टल्स बाय करना है, ठीक है, या फिर क्रिस्टल्स अपने लिए लेना, अपने लिए दूसरों को भी देना, ठीक है। सो मटेरियलिस्टिक एनर्जी, सीरियस स्वभाव हो सकता है इस पर्सन का, ठीक है। हार्ड वर्किंग पर्सनैलिटी है गाइस, हार्ड वर्क बहुत करते हैं कैप्रिकॉन वाले। जिनका मून साइन है ना गाइस, वो तो हंड्रेड परसेंट इसी में होते हैं, ठीक है। सो, मतलब कैप्रिकॉन आपके लिए इम्पोर्टेंट साइन हो सकता है, इम्पोर्टेंट राशि हो सकती है, ओके। सो ये एनर्जीज यहाँ पे आई हैं आपके लिए। सो इसको I think मुझे यहाँ रख देना चाहिए, है ना। सो, अगर मैंने उठाना हुआ उठा लूँगी बाद में। सो, यहाँ पे जुपिटर, जुपिटर बहुत इंपॉर्टेंट ग्रह हो सकता है आपके लिए इस टाइम, या तो आपकी महादशा चल रही है इस ग्रह के अंडर, ठीक है। Your confidence, courage, self belief and luck. So मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ, अगर आपकी महादशा चल रही है जुपिटर, कुछ गाइस कुछ लोगों की ये, कुछ लोगों के लिए बुरी भी हो सकती है, बट कहते हैं कि हाँ जुपिटर जो ग्रह है ना, वो जब मतलब ऐसे है ना, अगर आपका हंड्रेड परसेंट किसी ग्रह ने बुरा करना है, ये सिर्फ और सिर्फ सिक्सटी परसेंट करके जाएंगे, फोर्टी परसेंट फिर भी ये भला करके ही जाएंगे आपका। सो, जुपिटर अच्छे ग्रह ही माने गए हैं, चाहे ये बुरे प्रभाव में बैठे हों आपकी कुंडली में, बट फिर भी ओके। सो, यहाँ पे जुपिटर लक को भी शो करता है, आपका लक ये पर्सन आपके साथ अपने साथ लेकर आएंगे, ठीक है।
आपके लिए बहुत लकी हो सकते हैं पर्सन। ओके, जब आपकी शादी हो क्या पता इनकी जुपिटर की महादशा चल रही है या आपकी चल रही है, या फिर जुपिटर बहुत इंपॉर्टेंट ग्रह हो सकते हैं इनके लिए। ओके सो गाइस, सबसे पहले मैं टैरोट के थ्रू देख लेती हूँ क्या एनर्जीज आती है। Who will you marry guys, किससे आपकी शादी होने वाली है। ओके सो इंपॉर्टेंट एनर्जीज आपके लिए कैप्रिकॉन और जुपिटर की आई हैं। बाकी आपके लिए टैरो के थ्रू देख लेते हैं क्या आता है आपके लिए। सबसे पहले गाइस किंग ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जीज आई हैं। Okay okay so thank you so much इन्होंने भी पर्सनल रीडिंग बुक करवाई है guys. Okay thank you everyone. Varinder ji uh, जो कि ऑस्ट्रेलिया से हैं, उन्होंने भी करवाई है ना। सो, उनकी तो गाइस मैंने उनको कहा कि आपके पार्टनर अनब्लॉक कर देंगे विद इन टू थ्री या सेवन आवर्स। तो आपको मैं सच में बताऊँ, उन्होंने बोला कि मैम जब आप रीडिंग ही कर रही होगी उसी टाइम उन्होंने ब्लॉक अनब्लॉक कर दिया था उनके पार्टनर में। मतलब मैं रीडिंग कर रही थी, मैं ये बोल रही हूँ क्योंकि मैंने ट्वेंटी टू मिनट्स की उनकी रीडिंग दी, उन्होंने टाइमिंग के डिमांड की थी कि मुझे इतने मिनट्स की ही चाहिए, तो ऑफ कोर्स उसके अकॉर्डिंगली उनको प्राइस भी पे करना पड़ा है ना। सो एट ऑफ पेंटिकल्स की भी एनर्जीज हैं यहाँ पे, three of cups, oh my god wow. And guys Shilpi, thank you so much, आपने रीडिंग बुकिंग करवाई। And also Mahit Hegde ji, so thank you so much sir, आपने रीडिंग बुक करवाई। एंड एवरीवन जिनका भी नेम मैं नहीं भी ली हूँ, एवरीवन जिन्होंने भी रीडिंग्स बुक करवाई हैं, thank you so much everyone. God bless you all of you. I hope आपकी लाइफ में जो भी आपने क्वेश्चंस पुट किए हैं वो हो, है ना। एंड जल्द ही आप किसी को जो जॉब चाहिए, किसी को love चाहिए, किसी की फैमिली वाले अच्छे नहीं, अच्छे से ट्रीट नहीं कर रहे हैं तो उसको अच्छे से ट्रीट करने लग जाएं, या कोई भी इशू है आपको, शादी नहीं हो रही, करियर सेटल नहीं है, what ever, okay, आपके घर में लड़ाई हो रही है, फाइट हो रही है, पर्सन ने ब्लॉक कर दिया है, जब कोई भी रीज़न है, don't worry, आप सीधा मुझे अपना लाइक बेबी नहीं हो रहा, वो रीडिंग्स बहुत ज़्यादा आ रही हैं, डिमांडेड रीडिंग है मेरी। सो, यहाँ पे two of swords, bottom of deck five of wands and middle energies हैं eight of wands. Okay so first pile, यहाँ पे आपकी शादी किससे होने वाली है? यहाँ पे ये दिख रहा है गाइस, आपकी marriage जो होगी ना, ये जो पार्टनर है फायरी साइन के पर्सन हो सकते हैं, king of wands, fiery energies हैं इनके अंदर। एंड ऑल्सो ये भी दिख रहा है बहुत हार्ड वर्किंग पर्सनालिटी। मैंने क्या बोला यहाँ पे, हार्ड वर्किंग, बहुत पैशनेट रहने वाले, जो जो मैंने एनर्जीज बोली वो वो यहाँ पे आ चुकी हैं। एंड यस, बहुत हार्ड वर्किंग पर्सनालिटी होने वाले, वाइसा वर्सा एनर्जीज भी हो सकती हैं guys. Okay so hard working रहेंगे, don't worry. Okay and yes, celebrations भी करना पसंद होगा, फैमिली के साथ बहुत अच्छे से टाइम बिताते होंगे गाइज ये।
एंड कहीं ना कहीं स्पिरिट है लड़ाई झगड़े की भी, ठीक है, फाइव ऑफ वॉन्ड्स है, या कंपटीशन इनको देखना पड़ता है अपनी लाइफ में, या फाइट्स में बहुत ज़्यादा रहते हैं, ठीक है। आपके पार्टनर चाहे गर्ल है चाहे बॉय, या तो अपने घर वालों के साथ ही, चाहे बाहर फ्रेंड्स के साथ, या फिर कोई ना कोई इशू तो यहाँ पे है, या इनका नेचर ही ऐसा है थोड़ा सा लड़ाई झगड़ा कर लेना, है ना, जल्दी से गुस्सा हो जाना, गुस्साखोर हो सकते हैं, फायरी एनर्जीज ज़्यादा हो सकती हैं इस पर्सन में, मैस्कुलाइन एनर्जीज हो सकती हैं, चाहे ये गर्ल है चाहे बॉय है। सो ऑफ कोर्स ये भी शो किया जा रहा है कि yes, two of swords show करता है कन्फ्यूज़न को। ओके, सो ये जो पार्टनर होने वाले हैं थोड़े से कंफ्यूज हो सकते हैं आपको लेकर, या आप इनको लेकर कंफ्यूज हो शादी के लिए। बट यस, शादी तो यही होनी है because reading में यही पार्टनर आ रहे हैं। एंड वो आपको चेक कर रहे हैं गाइस, चेकिंग आपकी हो रही है, यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ चेकिंग हो रही है आपकी। अगर आपने उनको अपना नंबर वगैरह दिया है, वो देखते हैं आपको कि आप क्या करते हो क्या नहीं, या आपके पार्टनर अगर आ, मतलब होता है ना अरेंज marriage के थ्रू मिले हैं, तब भी गाइस वो आपको चेक करते हुए दिख रहे हैं कहीं ना कहीं से। अगर गाइस आपको ये पार्टनर मिले ही नहीं हैं, बाकी आप पर्सनल रीडिंग भी करवा सकते हो, ये जनरल रीडिंग है, बट यहाँ पे वो रिसर्च फील्ड में ही हो सकते हैं, ठीक है। जैसे मैंने बताया C I D, C B I, okay, I B, ऐसे जॉब्स में ये पर्सन का होना तय है, ओके। एंड या बहुत ज़्यादा इनके माइंड में ऐसा होने वाला है कि यस ये क्यों हुआ, इसका क्या रीज़न था, मतलब हर एक चीज़ के बारे में डीपली थिंक करना, ठीक है। एंड एट ऑफ वॉन्ड्स, बहुत जल्द ये पर्सन आपकी तरफ आते हुए दिखेंगे, ये आठ महीनों में भी आ सकते हैं नेक्स्ट, ओके। मुझे टाइमिंग भी यहाँ पे शो करिए क्योंकि एट टू टाइम्स आ चुका है, eight of wands and eight of pentacles, ठीक है। सो ये शो करता है कि आपके जो भी पार्टनर हैं ये इनके साथ आपके बहुत सारे मैसेजेस कॉल्स होने वाली हैं। एंड कहीं ना कहीं कंफ्यूज भी रहोगे कि इसी पर्सन से आगे बढ़ना है या नहीं। एंड कहीं ना कहीं आपको कहा जा रहा है don't worry, अगर आपको किसी ने रिजेक्ट किया या आपने किसी को रिजेक्ट कर दिया है, एक पार्टनर आपकी तरफ भेजे जाएंगे यूनिवर्स की तरफ से जब उनका डिस्टेंट टाइम होगा आपकी लाइफ में आने का। सो ऑफ कोर्स वो आपकी लाइफ में भेजे जाएंगे एंड ऑफ कोर्स आपकी लाइफ में वो सपोर्ट करते हुए मुझे यहाँ पे दिख रहे हैं आपको, सो that आप अपनी लाइफ में ऐसे ही हार्ड वर्क करते रहो, ओके। सो यहाँ से देख लेते हो गाइस, बाकी आगे एनर्जीज देख लेते हैं हम एनर्जी ऑरेकल्स के थ्रू। ओके, एनर्जीज क्या है गाइस इस टाइम पे आपकी या आपके पार्टनर की, ओके। सो गाइज अभी मुझे जस्ट ट्वेल्व ट्वेल्व दिखा, तो आपके लिए ट्वेल्व ट्वेल्व नंबर इंपॉर्टेंट हो सकता है, बारह बारह नंबर, ओके। सो यहाँ पे देख लेते हैं आपके लिए क्या एनर्जीज हैं, आपके जो Future spouse हैं क्या एनर्जीज में होने वाले हैं ये, ओके।
ओके गाइस, सो यहाँ पे जर्नी की एनर्जीज, ओके, ये घूमने पे, इनको घूमना फिरना बहुत पसंद है गाइस, ट्रैवलिंग लवर हैं ये, ट्रैवलिंग पसंद है, चाहे ये शॉर्ट डिस्टेंस चाहे long distance, but yes travelling इनको करना पसंद है, चाहे ये गर्ल है चाहे बॉय, ट्रैवलिंग, अ, करते ही होंगे, या चाहे इनकी जॉब की वजह से, चाहे कुछ भी है, बट यस डेली ट्रैवल इनकी लाइफ में इंक्लूडेड है। डेली नहीं तो बस इनकी जॉब ऐसी हो सकती है, या वैसे ही ये ट्रैवलिंग लवर है, इनको घूमना पसंद है, चाहे छः महीने बाद चाहे दो महीने बाद, इनको घूमना ही घूमना है कहीं ना कहीं। ओके, सो आपके लिए गाइस नेक्स्ट एनर्जीज आई हैं आर्केंजल रैफियाल की हार्ट चक्रा। यहाँ पे हार्ट चक्रा, दिल ओपन होने की ये बात हो रही है, ठीक है। आपके जो भी पार्टनर होने वाले हैं उनका हार्ट चक्रा हील होता हुआ दिख रहा है आपके आने से, आपसे बातचीत करने से, आपकी लाइफ में एंट्री होने से ही। ओके, एंड यहाँ पे ये भी दिख रहा है आपका भी हो सकता है, वाइस वर्सा एनर्जीज हो सकती हैं। So the garden and the gate है, ठीक है। यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि यस आपके लिए डोर्स ओपन हो चुके हैं। अब आपकी विश है, मतलब आपके लिए डोर ओपन यूनिवर्स ने करते हैं, आपको कीज दे दी है कि अब आपको इस पर्सन को चूज़ करना है या नहीं। आपकी तरफ रिश्ते आने बहुत ज़्यादा स्टार्ट हो रखे होंगे, आने वाले टाइम में आपको बहुत ज़्यादा दिख सकता है कि आपकी तरफ रिश्ते आ रहे हैं, आ रहे हैं, आ रहे हैं, या ये लॉन्ग डिस्टेंस ये भी आपके पार्टनर होने वाले हैं। ओके, बट यस आपकी वैसे यस मैं आपको बता रही थी कि यस आपके लिए रिश्ते बहुत ज़्यादा आने स्टार्ट हो जाएंगे। अब आपके ऊपर है कि आपको किसको एक्सेप्ट करना है, किसको अपनी लाइफ में रहने देना है। ओके, एंड आपकी लाइफ में चेंज आएगा guys after marriage, drastic change, because यहाँ पे अप्रिसिएशन है, ये पर्सन आपको अप्रिशिएट करते हुए दिख रहे हैं, ठीक है, अप्रिसिएशन यहाँ पे दिख रही है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो इस जगह से निकल कर ये बाहर जाएगी तो ऑफकोर्स इसके लाइफ में चेंज ही आएगा, न्यू न्यू चीज़ें लर्न करने का, एक्सपीरियंस करने का मौका इनको मिलने वाला है। ओके, सो एप्रिसिएशन गाइज आपको मिलने वाला है यहाँ पे। बॉटम ऑफ डेक यहाँ पे है women holding a coin card. So ये शो करता है कि यस आपकी लाइफ में ये जो भी पार्टनर होने वाले हैं आपके या होने वाली हैं, ये रिच अबंडेंट फैमिली से ही होंगे, अ, या आप भी हो सकते हो ये एनर्जीज में। ओके, बिजनेसमैन बिजनेस लेडी हो सकते हैं आपके पार्टनर। money अर्निंग बहुत ज़्यादा अच्छी दिख रही है यहाँ पे, कोई इश्यू नहीं है। इंट्यूटिव भी दिख रहे हैं आपके पार्टनर, मुझे बहुत इंट्यूटिव है गाइस। ब्लैक कैट हो सकती है इनके पास एंड रोजेस पसंद हो सकते हैं इनको, गुलाब के फूल, ठीक है। सो टू नंबर थर्टी एट, इलेवन, थर्टी थ्री या फिर फिफ्टीन या सिक्स या फोर्टी टू या फिर सिक्स सिक्स नंबर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। ओके, सो, यहाँ से एनर्जीज आपकी चेकआउट कर ली हैं। ये जो पर्सन है आपको बहुत अप्रिशिएट करने वाले हैं, आपको एज अ क्वीन की तरह रखने वाले हैं, आपको कोई इशू नहीं दिखने वाला आफ्टर marriage. ओके, मैं यहाँ पे यही देख पा रही हूँ। बाकी गाइस यहाँ से देख लेते हैं क्या गाइडेंस है आपके लिए। एंड गाइस ज़रूर बताइएगा कैसी लगी आपको ये रीडिंग, एंड लाइक कर दीजिएगा रीडिंग को, सब्सक्राइब भी कर लो चैनल को, बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर दो सो that आपको आने वाले सभी नोटिफिकेशंस मिलते रहें। पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम्स टाइम्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग ऊपर अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो। ऑल्सो अगर आपने लाइक नहीं किया रीडिंग को पहले तो लाइक कर दो एंड बताओ ज़रूर गाइस कि यस आपकी कैसी रही महाशिवरात्रि का दिन। ओके, uh, मेरा तो अच्छा था, हम गए भी थे मंदिर में, है ना, सो अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा वो घंटे की आवाज़, ठीक है, सो बहुत अच्छी फीलिंग आ रही थी वहाँ पे। आपके लिए मैंने इंस्टाग्राम पे भी डाला है, अगर आपने वहाँ फॉलो नहीं कर रखा तो कर लो, रीडिंग लेनी है तब भी वहाँ ही मैसेज होना होगा, ठीक है। So Lord Ganesha is here, infinite abundance guys आपकी लाइफ में मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि यस आते हुए दिख रही है। ऑब्स्टिकल्स आपकी लाइफ से रिमूव की जाएंगी, okay, and spiritual support and connections are increasing guys, okay. And आपको ये भी बोला जा रहा है सोल एक्सपेंशन, वाओ, आपकी लाइफ में पैसा भी आ रहा है, ये पर्सन money भी लेकर आ रहे हैं, आपको चीज़ें भी लर्न करवाएंगे, सोल एक्सपैंड होते हुए आपको दिखेगी अपनी। Your consciousness is expanding, you understand the connections between all things. So आपको समझ आएगा हर एक चीज़ में कनेक्शन क्या है, हर एक बात में कनेक्शन क्या है, आप कैसे मिले हो, उसका भी, उसमें भी क्या स्टोरी छुपी हुई है, आप ये सब चीज़ें समझ पाओगे, ओके। एंड यहाँ पे आपके पर्सन महादेव के भक्त हो सकते हैं, गणेश जी के भक्त हो सकते हैं। एंड ये भी दिख रहा है लॉर्ड गणेश आए हैं तो ऑफ कोर्स, uh, ये शिव और उनके पुत्र का ही यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। आप इनकी फैमिली के भी भक्त हो सकते हैं, शिव, शिव फैमिली के भक्त, ठीक है, शिव परिवार। सो यहाँ पे है सरनोसिस, लाइफ फोर्स, ओके। सो मैं यहाँ पे ये देख पा रही हूँ कि ये पर्सन बहुत पैशनेट एनर्जी में रह रहे हैं आपके लिए। एंड आपके जो भी ये पर्सन होने वाले हैं, चाहे गर्ल चाहे बॉय, बहुत ज़्यादा सेंशुअल एंड सेक्सुअल पावर्स इनको इंक्रीज हो रखी होंगी जब ये आपकी तरफ आएंगे, ओके। एंड आप इनकी तरफ अट्रैक्टेड होते हुए दिख रहे हो सीधा, ठीक है। एंड आपके लिए होली एमेथिस्ट की एनर्जी है डिवाइन एल्केमी। सो आपको बोला जा रहा है मूव करिए beyond current challenges, focus on what you desire. So जो भी आपकी इच्छाएं हैं, जो भी आपके विशेस हैं, उनके ऊपर फोकस करो, ठीक है। सो यही आपको बोला जा रहा है। सो ये होली एमेथिस्ट यही बोलना चाहती थी आपको। बाकी मैं लास्ट में अभी देख लेती हूँ जस्ट कि आपकी शादी कब तक होगी, टाइमिंग वैसे तो मैंने बता दिया है। बाकी आपकी आपकी शादी किससे होगी? Okay okay so guys four years लग सकते हैं, फोर मंथ्स में भी आपके लिए रिश्ता आ सकता है। चार महीने बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। ये जो फोर्थ मंथ ही है ना हमारा, यही इंपॉर्टेंट हो सकता है। नाइन्थ मंथ इंपॉर्टेंट हो सकता है, या इलेवेंथ मंथ, या फिर गाइस सिक्स्थ, फोर्थ, सिक्स्थ, नाइन्थ और इलेवेंथ। ओके, ये मंथ्स आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। बहुत स्ट्रेंथफुल पर्सनैलिटी दिखने वाली है अगले छः महीने, चार महीने, या यही फोर्थ मंथ और सिक्स मंथ और इलेवेंथ मंथ इस ईयर का। ओके सो गाइस ये मंथ्स आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, ये वीक्स हो सकते हैं इंपॉर्टेंट आपके लिए, ये डेज इंपॉर्टेंट हो सकते हैं शादी के लिए। सो लाइक दिस गाइस, अगर आपको पर्सनल रीडिंग लेनी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो। ओके, अभी के लिए इतना ही। Har Har Mahadev, Radhe Radhe, God bless everyone, bye guys.
So hello everyone guys, second pile, अगर आपने लॉर्ड शिवा कार्ड को पिक किया था या फिर आपने आपके नाम का पहला अक्षर ही एन से लेके जेड के बीच में आता है तो आपके लिए थी सेकेंड पाइल। ओके, सो यहाँ पे देख लेती हैं किससे होगी आपकी शादी, who will you marry. Okay, कौन होंगे वो पर्सन, किससे होगी आपकी शादी। सो यहाँ पे है गाइस लॉर्ड शिवा। सो ये सबसे पहले तो यही मैसेज देना चाहते हैं कि आपकी शादी जिससे भी होगी वो शिव भक्त हो सकते हैं। एंड uh, ऑल्सो ये भी है कि बहुत इंट्यूटिव मेडिटेशन करना उनको पसंद है, या उनका वैसे ही uh, जैसे होता है ना कि हाँ जी आदत है कि हाँ मेडिटेशन करना, रिलैक्स रहना ज़्यादातर, है ना, एंड uh, गुस्से वाले एक तरफ तो जैसे महादेव का नेचर था ना वैसे ही। एंड यहाँ पे ये भी दिख रहा है भगवान शिव की कृपा उस पर्सन के ऊपर रहने वाली है, ठीक है। सो आप भी शिव भक्त हो सकते हो, तो ऑफ कोर्स आप बताना ज़रूर कैसी रही थी आपकी कल महाशिवरात्रि, ठीक है, क्या क्या किया आप सभी ने। एंड यहाँ पे गाइस इस पर्सन की इंट्यूशन बहुत हाई होने वाले, इनका थर्ड आई चक्रा ओपन हो सकता है। ये जो भी आपके Future spouse होने वाले हैं, एंड आपके लिए ये भी मैसेज है कि यस ट्रांसेंडेंस, राइज अप करिए गाइस। ये पर्सन को राइज अप करना पसंद है, ठीक है, मतलब इनकी हैबिट्स या गोल्स आप कह सकते हो इनको कि राइज अप करना इनका गोल इन्होंने बना रखा है, हर एक चीज़ में आगे बढ़ना, ठीक है, और ऑनर करना अपनी इनर फोर्स को। एंड आपको भी यही सब चीज़ें लर्न करवाएंगे ये पर्सन। एंड स्टेप्स आपके लिए लिए जा रहे हैं, जो भी आप चाहते हो आपको वो प्रोवाइड किया जाएगा यूनिवर्स की तरफ से। डांस करना है बस आपको यूनिवर्स के साथ। ओके, सो ये एनर्जीज आपके लिए हैं गाइज यहाँ पे। सो इसके अलावा गाइज हम देख लेते हैं यूनिवर्स टैरो के थ्रू आपको क्या बताना चाहते हैं, बट उससे पहले हम एक एनर्जीज निकालेंगे, ठीक है, आपके लिए जोडियक साइन, आपके हाउसेस, ठीक है, प्लैनेट्स, यो जो भी इम्पोर्टेंट होने वाले हैं, क्या यहाँ पे आपके लिए मैसेज है।
ओके, क्या मैसेज है आपके लिए गाइस? अगर आपको क्रिस्टल्स बाय करने हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो। And thank you so much जिन्होंने भी पर्सनल रीडिंग बुक करवाई है, लाइक वरिंदर जी जिन्होंने, जो ऑस्ट्रेलिया से उन्होंने अभी बुक करवाई थी, ठीक है, रीडिंग उनकी तो मतलब जैसे कहते हैं ना मैं रीडिंग कर रही हूँ एंड मैंने जब उनको सेंड की उन्होंने सुनी, वो वो बोले कि हाँ जी मैम जब आप कर ही रही थी उसी टाइम उन्होंने अनब्लॉक कर दिया मुझे उनके पार्टनर ने। So it's a miracle for me also. And Mahashivratri का दिन था कल, है ना। So and Shilpi thank you so much, आपने रीडिंग बुक करवाई। And also Mahit Hegde ji thank you so much, Rabina ji thank you so much. And guys ऐसे ही लिस्ट बहुत बड़ी है, ठीक है। सो मैं क्या ही बताऊँ ना, डेली फाइव टू सिक्स रीडिंग्स करनी पड़ती हैं। सो गाइज ये है मरकरी के एनर्जीज। ओके, ये जो भी आपके पार्टनर होने वाले हैं ना सेकेंड पाइल, इनका पहले तो कम्युनिकेशन स्किल्स यहाँ पे बहुत अच्छा होता होगा, ठीक है, बातचीत करने का ढंग, ठीक है, बहुत अच्छा। ये वाइसा वर्सा एनर्जीज भी हो सकती हैं, आपकी भी एनर्जीज आ सकती हैं ये। Okay, so how you think, communicate, write, talk and travel, so it's Mercury. Okay, so कैसे आप चलते हो, नहीं सॉरी, कैसे आप बोलते हो, कैसे आप लिखते हो किसी चीज़ को, कितनी नॉलेज है आपको, ठीक है, स्टडी कितनी आपने कंप्लीट की है, आपका चाइल्डहुड कैसा रहा है, अपनी आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स कैसी हैं, आपका ट्रैवलिंग सेंस कैसी है, एंड कैसे आप सोचना पसंद करते हो, क्या ओवर थिंकिंग करते हो या नहीं, सो, क्या आप बस सोच कर छोड़ देते हो। सो, ये सब चीज़ें ही मरकरी के ऊपर बेस्ड हैं। बुध ग्रह आपके, बुध ग्रह ही कम्युनिकेशन को शो करते हैं। अगर आपका बुध अच्छा नहीं होगा ना तो आपकी बातचीत करने का ढंग भी अच्छा नहीं होगा। ओके, एंड आपकी जो कम्युनिकेशन स्किल्स हैं वो अच्छी नहीं होंगी, कोई भी आपकी बात को समझ नहीं पाएगा, अगर समझता भी है तो वो बताएगा नहीं, ठीक है, या कहीं ना कहीं किसी एवं ही कोई मतलब कोई रीज़न भी नहीं होगा, लड़ाई झगड़ा हो जाएगा। ऐसी एनर्जीज यहाँ पे दिख रही हैं। सो सेकेंड हाउस, आपके सेकेंड हाउस में हो सकता है गाइज ये Mercury. Okay, so second house होता है money का। ओके, फाइनेंसेस, एसेट्स आपकी कैसी हैं, कितनी आपने कमाई आज तक कमाया है, क्या अर्न किया है आपने, ठीक है, क्या क्या आपकी एसेट्स बन चुकी हैं, लाइक गाड़ी, ठीक है, घर, जो भी हो सकता है एसेट्स में, ठीक है, क्या क्या आपने अचीवमेंट्स की हैं money के मामले में। एंड सेकेंड चक्रा से कम्युनिकेशन भी देखी जाती है, ठीक है, बातचीत करने का ढंग। अगर वहाँ आपका शनि महाराज जी हैं या शनिदेव, आपकी गाइस स्पीकिंग सेंस मतलब होता है ना बहुत कठोर, हर्ट कर देने वाली बातें, ठीक है, बोल दोगे आप। सो, ये चीज़ों को शो करता है। एंड ऑफ कोर्स The things that you value, ये वो भी शो करता है सेकेंड हाउस। ओके, सो ये थी आपके लिए मेन एनर्जीज गाइस। ओके, अब हम देख लेते हैं टैरोट के थ्रू क्या आपके लिए आ रहा है। सो गाइस, अगर आपने लाइक नहीं किया इस रीडिंग को, लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर लो चैनल को, बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर दो सो that आपको आने वाले सभी नोटिफिकेशंस मिलते रहें। ओके, सो यहाँ से टैरोट के थ्रू आपके लिए क्या एनर्जीज आई हैं। फोर ऑफ पेंटिकल सबसे पहला ही कार्ड। सो यहाँ पे है to page of swords, ace of cups, wow. Okay, so यहाँ पे है गाइस एम्परर की energies. Okay great, I hope आपको अच्छे से दिख रहा होगा guys. Three of wands, okay, and last card है यहाँ पे eight of cups, and I think ये भी कार्ड आना चाहता है एक्स्ट्रा आपके लिए, sun. Oh my god. Bottom of deck guys, यहाँ पे है आपके लिए four of swords and middle energies क्या है यहाँ पे, seven of sorry knight of cups की एनर्जीज। ओके सो गाइस, क्या आने वाला है आपकी तरफ, किससे होगी आपकी शादी? ये गाइस आपका वेटिंग पीरियड पहली बात तो मुझे यह दिख रहा है कम, मतलब ख़त्म होता हुआ दिख रहा है। आप ऑफ कोर्स जल्द ही अपनी शादी करके आगे बढ़ जाओगे। ये जो मूव ऑन की एनर्जी हैप्पीनेस के साथ ही बेस्ड है, सन के साथ ही आई है, तो ऑफ कोर्स खुशियों भरी अलविदा आप अपने फैमिली वालों करोगे, मतलब विदाई आपकी होगी अपने घर से, है ना, खुशियों भरी। अगर आप बॉय हो तो ऑफ कोर्स आपके लिए भी यही है कि आप किस हैप्पीनेस के साथ मूव ऑन करोगे आगे, खुशियाँ ही आपकी लाइफ में आने वाली हैं, आप अट्रैक्ट करोगे अपनी लाइफ में। बेबी बॉय आपको सेकंड पाइल देखने को मिल सकता है, फर्स्ट बेबी। बाकी आप अपने लिए पर्सनल रीडिंग देखिएगा, ये जनरल रीडिंग है, so keep an open mind. Okay, and यहाँ पे ये दिख रहा है फोर ऑफ पेंटिकल्स के यस आपकी लाइफ में आप लोगों को सेविंग्स करना पसंद है। ओके, सेविंग्स यहाँ पे दिख रही हैं। आप लोग किसी ना किसी अपने या फिर आप या आपके पार्टनर, उनको सेविंग्स करना पसंद है, कैसे सेव करना है उनको पता है। ठीक है, फोर ऑफ पेंटिकल्स ये भी शो करता है कि आपके जो पार्टनर होने वाले हैं ना, ये कंफर्ट जोन में रहना पसंद करते हैं। ठीक है, एंड इनको रिसर्च की फील्ड में जाना पसंद हो सकता है, या आपको बहुत ज़्यादा चेक करने वाले हैं जो भी पार्टनर जिनसे भी आपकी शादी होने वाली है। ठीक है, आपके ऊपर पूरी आंखें रहेंगी इनकी। एंड ऑल्सो यहाँ पे एस ऑफ कप्स का आना ये शो करता है कि आपके पार्टनर बहुत प्यार करेंगे आपको, बहुत ओवरफ्लो love यहाँ पे दिख रहा है दोनों की ही तरफ से।
एंड एम्परर ये शो करता है कि यस आपकी लाइफ में या आपके फादर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाले हैं या आपके पर्सन ही एम्परर की एनर्जीज में होने वाले हैं। ओके एंड ऑफ कोर्स आपको हील करने के लिए बोला जा रहा है, अगर आपको शादी शादी की तरफ जल्दी से जल्दी बढ़ना है ना तो हील करिए अपने आप को, जो भी हर्ट आपको मिला है पास्ट में उसको हील करिए ना, आगे बढ़ जाइए, सो that आपकी तरफ कोई ना कोई ऑफर लेकर आए। वाटर साइन के पर्सन हो सकते हैं आपके कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस राशि के। ओके सेकंड पाइल। सो अभी देख लेते हैं आपके लिए एनर्जीज निकाल कर क्या एनर्जीज आती हैं यहाँ से। आपके लिए एरीज साइन बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है, एरीज राशि। ओके एंड ऑल्सो यहाँ पे लियो राशि इंपॉर्टेंट हो सकती है आपके लिए, एरीज, लियो, सेजिटेरियस, टॉरस हो गए, Capricorn and Gemini, Libra, Aquarius. Okay so ये राशियाँ आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती हैं। Who will you marry, किससे होगी आपकी शादी गाइस? अगर आपने अभी तक लाइक ही नहीं किया रीडिंग को, लाइक कर दो गाइस, है ना, सब्सक्राइब भी कर लो चैनल को। सो यहाँ पे सबसे पहला कार्ड ही आ चुका है ये, tied up. Okay so guys आप दोनों में ही सब कुछ बंधा हुआ है, आपको ये बोला जा रहा है। ओके जो भी आपके Future spouse, मतलब जिनसे भी आपकी शादी होने वाली है ना, आपका इनके साथ कोई ना कोई यहाँ पे रिश्ता नाता है, मुझे दिख रहा है। ओके पास्ट लाइफ से भी कोई ना कोई हो सकता है जिसकी वजह से आप एक दूसरे के साथ इस जन्म में भी मिले हो। एंड जिस भी पर्सन से आपकी शादी हो गई वो हीलर हो सकते हैं, हीलर ऑफ द एजेस की एनर्जीज हैं, हीलिंग कैपेबल कैपेसिटीज उनके अंदर हो सकते हैं, उनके अंदर एनर्जीज इतनी अच्छी हो सकते हैं जो हील कर सकते हैं किसी ना किसी को। ओके एंड यहाँ पे है द विक्ट्री कार्ड, ये शो करता है ये जो भी पर्सन है ना आपके पार्टनर, ये एक विक्ट्री चाहते हैं अपनी लाइफ में, इनको विक्ट्री पसंद है, है ना, जीत हासिल करना इनको पसंद है। एंड हैव पेशेंस। ओके चाहे इनको वो विक्ट्री वेट करके ही मिले आपकी जिनसे भी शादी हो, बट वो उस वेट के बाद भी फिर से ट्राई करने की हिम्मत रखते हैं हर एक चीज़ को। एंड ऑफ कोर्स सभी चीज़ें बंधी हुई हैं आप दोनों में, ठीक है, so don't worry. And healing capacities, healing energies इस पर्सन के अंदर होने वाली हैं आपके पार्टनर के अंदर। एंड 23 नंबर 28, 5, 10, 1, 16, 7, 6, 51, ये नंबर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। बॉटम ऑफ डेक गाइस, यहाँ पे एंजल ऑफ बैलेंस है, 48 नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। सो बैलेंस्ड एनर्जीज में रहना सीखिए। ओके बैलेंस रखिए अपने आप को, सो that आपकी लाइफ में कोई भी आ, मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि आपको पेशेंस और ना रखना पड़ जाए, है ना। सो, अगर आप अपनी एनर्जीज को बैलेंस रख के बैठोगे तो आपको हर एक चीज़ मिलेगी। ओके सो यहाँ से गाइस देख लेते हैं अब यूनिवर्स की तरफ से, स्पिरिट गाइड्स की तरफ से क्या मैसेज है आपके लिए। इसके बाद हम लास्ट में देखेंगे कब आपकी शादी होने वाली है। ओके ओके ओके, सो यहाँ पे अगेन वही कार्ड फर्स्ट पाइल वाले या आपके गाइस जो भी पार्टनर होने वाले हैं ना, ये पर्सन जो होंगे इनकी सेंशुअल एंड सेक्सुअल पावर बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो रखी होंगी जब आप इनसे मिलोगे। एंड एक्सप्रेस करने की कोशिश करिएगा उनको अपने ड्राइविंग पैशन को। एंड यहाँ पे ये भी आपके लिए गाइडेंस है कि जो भी आपके अंदर ये पावर्स इंक्रीज हो रही है इनका अच्छे से यूज़ करो, ठीक है, अपनी लाइफ में, एंड सो दैट आपकी लाइफ में आपको कोई भी इशू ना दिख पाए, ठीक है। एंड अपने काम के ऊपर फोकस करो, इस एनर्जीज को अपने काम में लगा दो सो दैट वो अच्छे रिजल्ट्स को लेकर आ पाएँ। ओके, अवेकनिंग आपकी होते हुए आपको दिख रही होगी। एंड आने वाले टाइम में आपको कहा जा रहा है universe is with you, wear a clock of protection and love. So clock of protection आपके उप-, आपने वियर कर ही रखा है प्यार का, ठीक है। So of course and universe आपके साथ है। ये पर्सन जो भी होने वाले हैं ये इनके अवेकनिंग का टाइम हो सकता है आने वाले टाइम में, ठीक है। And also love and acceptance के ऊपर फोकस करना ये पर्सन भी करते होंगे फोकस, एंड आपको भी लर्न करवाने वाले हैं। अगर आप करते हो तो वाइसा वर्सा एनर्जी सोच लीजिए। Okay, so love is yours, recognise your divine worth, choose loving thoughts. So loving thoughts को चूज करने की कोशिश करिए, ओके, एंड रिकॉग्नाइज करो अपने डिवाइन वर्थ को, ठीक है। आप, आप कितने वर्थ ही हो उसको रिकॉग्नाइज करिए। एंड ये पर्सन भी आपको ये सब चीज़ें लर्न करवा सकते हैं, ओके, जो भी आपके Future spouse हो सकते हैं। एंड फॉरगिवनेस के रास्ते पे चलो, आपके लिए मास्टर जीसस यही कहना चाहते हैं, माफ़ करना सीखो। माफ़ करने से ज़्यादा अच्छी चीज़ और किसी को नहीं मानी जाती है ना। माफ़ करो एंड आगे बढ़ो, एंड सो दैट आप हील हो पाओ जल्दी से, एंड अपने जो आपका रियल पाथ है ना उसके ऊपर चल पाओ। लाइक like आपका पाथ है, you are on the path of light, love and forgiveness. रोशनी देना लोगों को, प्यार प्रोवाइड करना, एंड ऑल्सो आपका जो ये पाथ है ना फॉरगिवनेस का, ठीक है, माफ़ करना आपका एक पाथ है। So of course father healing is possible at this time. अगर आपके पापा से नहीं बनती हैं गाइस, तो यहाँ पे आपके लिए मैसेज है कि फादर हीलिंग पॉसिबल है इस टाइम पे। अगर आपकी नहीं बनती तो ऑफ कोर्स आप मेडिटेशन करिए यूट्यूब से, ठीक है, सर्च करिए father healing meditation, okay. So of course आपको वो आ जाएगा, ठीक है। आप जस्ट सुनना है हेडफोन लगा के एंड बैठ जाओ, ओके। सो यहाँ से लास्ट में हम देख लेते हैं अब आपकी शादी का टाइमिंग क्या होने वाली है, आने वाले टाइम में और कितना टाइम लगेगा, आपकी शादी में कितना टाइम लगने वाला है। और Guys next six months to six years, अगर आप अभी हो ही जस्ट फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन के, तो आपको छः साल लग सकते हैं। अगर आप वैसे भी ट्वेंटी के हो तो छः साल आपको लग सकते हैं अभी शादी में। अगर आप हो गाइस ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सेवन, तो आपके लिए गाइस छः महीने का टाइम बहुत इंपॉर्टेंट होता है। सिक्स मंथ्स, नाइन, इलेवन मंथ्स या फिर एट मंथ्स, ओके, या इसी साल का इलेवेंथ मंथ, सिक्स मंथ और ninth month. I think first pile में भी ऐसे ही कुछ एनर्जीज आई हैं, ऐसे ही टाइमिंग आपके लिए आई है। सो आप ज़रूर चेकआउट करना फर्स्ट पाइल को भी अगर आपका विश हो। एंड ये पर्सन बहुत स्ट्रेंथफुल नेचर के होने वाले हैं एंड जस्टिस चाहेंगे अपनी लाइफ में, हर एक चीज़ में इनको जस्टिस चाहिए, ठीक है। सो गाइस अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो, just like this reading, subscribe to this channel, bell icon को दबा देना, ऑल पे सेट कर देना। अभी के लिए इतना ही। Har Har Mahadev, Radhe Radhe, God bless you. Personal reading के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हैं, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हैं, चैनल को ज्वाइन भी कर सकते हो, ठीक है। एंड अगर आपको गाइज ऐसे ब्रेसलेट्स या फिर रिंग्स ऐसी लेनी है तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा, ठीक है। सो अभी के लिए इतना ही guys. Har Har Mahadev, Radhe Radhe, bye guys.